हाँ जी नमस्कार, आप सभी का स्वागत करता हूं पैरामेडिकल के number one channel study with Ritesh में। दोस्तों आज की क्लास बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होगी, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, क्योंकि आज की क्लास में हम लोग बायोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे जो आपके बिहार, यूपी, झारखंड पैरामेडिकल के एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए बच्चों आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, और हाँ दोस्तों, क्लासेस पीडीएफ के लिए, जी हाँ क्लासेस पीडीएफ के लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से भी अवश्य जुड़ जाना होगा। इसके लिए आपको जाना होगा टेलीग्राम चैनल पे और वहाँ सर्च करना होगा Study with Ritesh और हमारे इस टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना होगा ताकि आपको हर एक क्लास का पीडीएफ, नोट्स, टेस्ट पेपर वगैरह मिलते रहे। ठीक है बच्चों, चलिए चलिए बच्चों, पहला क्वेश्चन आ चुका है आपकी स्क्रीन पे। दांत का एनामेल किससे बना होता है? दांत का जो एनामेल भाग होता है वो किससे बना होता है बच्चों? कैल्शियम क्लोराइड से, कैल्शियम सल्फेट से, या कैल्शियम कार्बोनेट से, या कैल्शियम फॉस्फेट से? जल्दी से बताइएगा, what is the tooth enamel made of? जो दांत का एनामेल होता है, है ना, वो किससे, उसका निर्माण जो है किससे होता है बच्चों? दांत का जो एनामेल होता है इसका निर्माण किससे होता है? जल्दी से बताइएगा, सभी बच्चे बताएंगे दांत का एनामेल का निर्माण जो है किससे होता है। तो जी हाँ, ये किससे होता है? यदि आप लोगों ने आंसर दिया है ऑप्शन नंबर डी यानी कैल्शियम फॉस्फेट, then आपका आंसर सही है। तो जी हाँ, कैल्शियम फॉस्फेट से ही जो है दांत का एनामेल वाला भाग जो है इसका निर्माण होता है। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है बच्चों। अब देखिए बच्चों, यहाँ पे बात आई है मुख्य रूप से दांत की, है ना। तो अगर मैं आपसे पूछूं दांत कितने प्रकार के हो सकते हैं, दांत कितने प्रकार के होते हैं बच्चों? टाइप्स ऑफ टूथ्स, हाँ जी, कितने प्रकार के होते हैं? तो ये चार प्रकार के होते हैं बच्चों, है ना। मानव दांत जो है ये चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन सा भाई प्रकार होता है, कोई बता सकता है? हाँ जी, जल्दी से बताइए। देखिए चार प्रकार के तो दांत होते ही हैं बच्चों, और वो चारों प्रकार कौन कौन से हैं? तो आप लोगों ने पढ़ा होगा बच्चों, एक होता है इंसाइजर, है ना, इंसाइजर्स होता है, साथ ही कैनाइन होता है, कैनाइन, ठीक है बच्चों, और मोलर होता है, उसके बाद प्रीमोलर। तो ये जो है ये चार टाइप्स होते हैं बच्चों मनुष्य के दांत के, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। चलिए चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ठीक है बच्चों, अगले क्वेश्चन की तरफ आ जाते हैं। चलिए बच्चों, अगला प्रश्न आ चुका है। क्वेश्चन है, कौन एक मानव के विकास से निकट रूप से जुड़ा हुआ है? यानी आपको बताना है मानव के विकास के निकट रूप से कौन सा चीज़ जुड़ा हुआ है। द्विनेत्री दृष्टि, जबड़ों का छोटा होना, पूंछ गायब होना, या चपटे नाखून। जल्दी से बताइएगा। देखिए जितने भी क्वेश्चन मैं करवा रहा हूँ सभी पैरामेडिकल में पूछे जा चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, और बायोलॉजी और Chemistry के क्वेश्चंस आपके पैरामेडिकल के एग्जाम में अधिकतर रिपीट होते हैं, है ना। तो जल्दी से बता दीजिए बच्चों इसका आंसर क्या होगा।
तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आपने आंसर दिया है ऑप्शन नंबर बी यानी जबड़ों का छोटा होना, देन आपका आंसर सही है। तो जबड़ों का छोटा होना यानी इसको हम लोग शॉर्टनिंग, शॉर्टनिंग ऑफ जॉ भी बोलते हैं, ठीक है। जबड़ों का छोटा होना यानी शॉर्टनिंग ऑफ जॉस। तो आपको याद रखना है जबड़ों का छोटा होना यानी शॉर्टनिंग ऑफ जॉ, ये जो है ना मानव के विकास से निकट रूप से जुड़ा हुआ है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला प्रश्न है, कृषि में सबसे अधिक परागण करने वाला कारक है। बताइएगा कृषि में सबसे अधिक परागण कौन कारक करता है, है ना, करने वाला कारक कौन सा हो जाएगा? जल्दी से बताइएगा कृषि में सबसे अधिक परागण करने वाला जो कारक है वो कौन है? मांत है, मधुमक्खी, तितली या बीटल। परागण का मतलब क्या होता है बच्चों, ये जानना जरूरी है। तो देखिए जब किसी पुष्प का, जब किसी पुष्प का परागकण निकालकर किसी दूसरे पुष्प या फिर किसी दूसरे पौधे के पुष्प तक जो पहुंचाता है ना, उसी क्रिया को हम लोग परागण कहते हैं। यानी इसको लिख भी सकते हो बच्चों, कैसे लिखना है कि जब किसी पुष्प का, है ना, जब किसी पुष्प का परागकण, जब किसी पुष्प का परागकण निकालकर, जब किसी पुष्प का परागकण निकालकर किसी दूसरे पुष्प, है ना, किसी दूसरे पुष्प या किसी दूसरे पौधे या फिर किसी दूसरे पौधे के पुष्प तक जो पहुंचाता है या फिर किसी दूसरे पौधे के पुष्प, पौधे के पुष्प तक पहुंचाता है, तो इसी क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, इसी क्रिया को परागण कहते हैं, ठीक है, परागण, ठीक है। तो इसी क्रिया को, इसी प्रोसेस को, यानी जब किसी पुष्प का परागकण निकालकर किसी दूसरे पुष्प, है ना, देखिए जब किसी पुष्प का परागकण, परागकण निकालकर किसी दूसरे पुष्प या फिर किसी दूसरे पौधे के पुष्प तक जो पहुंचाता है उसे ही हम लोग परागकण कहते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर कृषि में जो सबसे अधिक परागकण, अ, परागण करने वाला जो कारक माना गया है वो किसे माना गया है, मधुमक्खी को माना गया है, यानी हनी बीज को माना गया है, हनी बी, ठीक है। तो आपको याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बच्चों, ऑप्शन नंबर जो है आपके इस क्वेश्चन का बी सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला प्रश्न आ चुका है, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया के आंतरिक कला संवलन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया के जो आंतरिक कला संवलन कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? ग्रेना, थायलोकोइड्स या लैमिली या क्रिस्टी। जल्दी से बताइएगा माइटोकॉन्ड्रिया के जो आंतरिक कला संवलन है ये क्या कहलाते हैं?
तो वेरी गुड स्टूडेंट, यदि आपने आंसर दिया है ऑप्शन नंबर डी यानी क्रिस्टी, देन आपका आंसर सही है। अब देखिए बच्चों, यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया की बात आई है, ठीक है, थोड़ा सा ये डिटेल में जान लेते हैं कि ऑप्शन डी ही क्यों होगा। तो जैसा कि आप सभी जानते हो कि माइटोकॉन्ड्रिया है ना, यहाँ पे जो माइटोकॉन्ड्रिया है, माइटोकॉन्ड्रिया इसे हम लोग सूत्रकणिका भी कहते हैं। आप सभी जानते होंगे कि इसे सूत्रकणिका भी कहा जाता है और यह एक दोहरी झिल्ली बंद कोशिकांग होती है। ये कैसी कोशिकांग है? तो दोहरी झिल्ली बंद कोशिकांग होती है बच्चों। यह एक दोहरी, दोहरी बंद, दोहरी झिल्ली बंद कोशिकांग होती है, है ना। अगर आप लोगों से देखिए, जैसे मैं बात करूं माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में, तो इसे सूत्रकणिका भी कहा जाता है और यह एक दोहरी झिल्ली बंद कोशिकांग होती है और इसे यानी माइटोकॉन्ड्रिया को हम लोग कोशिका का शक्ति ग्रह भी कहते हैं, यानी, अ, power house of the cell, यानी इसको जो है कोशिका का, कोशिका का शक्ति ग्रह भी कहा जाता है। आप लोगों ने पढ़ा होगा माइटोकॉन्ड्रिया को जो है power house of the cell भी कहते हैं, यानी इसको कोशिका का शक्ति ग्रह भी कहा जाता है, ठीक है। तो अब बच्चों आइए इसके स्ट्रक्चर से देख लेते हैं कि यहाँ पे क्रिस्टी आंसर कैसे होगा, है ना। तो चलिए देखिए मैं आपको स्ट्रक्चर, अ, दिखाता हूँ बच्चों। तो जैसा कि देख सकते हैं यही है बच्चों माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर, है ना। तो अब देखिए बच्चों ये जो है दोहरी झिल्ली बंद कोशिकांग है। अभी मैंने बताया कि ये माइटोकॉन्ड्रिया जो है ये दोहरी झिल्ली बंद कोशिकांग है। अब देखिए इसमें एक बाहरी झिल्ली होती है, यानी आउटर मेम्ब्रेन्स होता है। इसको क्या बोलते हैं हिंदी में? बाहरी, इसको क्या बोलते हैं बच्चों? बाहरी, अ, झिल्ली, इसको बोल सकते हो बाहरी झिल्ली, है ना, आउटर मेम्ब्रेन को। तो जैसा कि देख सकते हैं बच्चों यही माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर है, है ना। अब देखिए बच्चों इसको हम लोग क्या कहते हैं, अभी मैंने बताया था यह दोहरी झिल्ली बंद कोशिकांग है। कैसी है ये? दोहरी झिल्ली बंद कोशिकांग होती है, यानी यह दोहरी झिल्ली, अ, बंद कोशिकांग है। कैसी कोशिकांग है ये? दोहरी झिल्ली बंद कोशिकांग है। यानी देखिए कहने का मतलब यही है कि इसमें एक बाहरी झिल्ली होती है जिसको आउटर मेम्ब्रेन कहेंगे, और एक आंतरिक झिल्ली होती है, है ना, जिसको इनर मेम्ब्रेन बोलेंगे, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर इसमें जो बाहरी, अ, झिल्ली होती है ना, ये सतत होती है, यानी निरंतर होती है, इसमें कोई भी बाधा उत्पन्न नहीं होता, यानी ये सतत होती है, है ना बच्चों, निरंतर होती है, इसमें कोई भी किसी भी तरह का बाधा उत्पन्न नहीं होता। और एक होती है आंतरिक झिल्ली होती है, है ना। तो बच्चों यही आंतरिक झिल्ली ये अंदर की ओर वलित होकर जो है क्रिस्टी का निर्माण करती है। देखिए इनर जो झिल्ली है, है ना, यही देखिए अंदर की तरफ जब वलित हो जा रही है, देखिए अंदर की तरफ ये वलित हो गई, अंदर की तरफ ये वलित हो गई, तो इसने किस चीज़ का निर्माण किया बच्चों? क्रिस्टी का, यानी क्रिस्टी का निर्माण किया, यानी इसको हिंदी में शिखर भी कहते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। तो यही इनर मेम्ब्रेन यानी आंतरिक झिल्ली जो है अंदर की तरफ ये वलित हो जाती है ना बच्चों, देखो अंदर की तरफ ये वलित होगी तो ये क्रिस्टी का यानी शिखर का निर्माण करती है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बच्चों? हाँ जी, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? देखिए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी। जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया के आंतरिक कला संवलन जो है ये क्या कहलाते हैं, है ना, तो ये हमारे क्रिस्टी कहलाते हैं। चलिए बहुत अच्छी बात है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला प्रश्न आ चुका है आपकी स्क्रीन पे। फलीदार पादपों में, फलीदार पादपों में वायवीय नाइट्रोजन के स्थिरीकरण का जो प्रथम उत्पाद है वो क्या होगा? जल्दी से बताइएगा। ग्लूटामेट होगा, NOT होगा, NH3 होगा या NO2 होगा? जल्दी से बताइएगा बच्चों। फलीदार पादपों में वायवीय नाइट्रोजन N2 क्या, नाइट्रोजन के स्थिरीकरण का जो प्रथम उत्पाद है वो क्या होगा? तो जी हाँ बच्चों, यदि आप लोगों ने आंसर किया है ऑप्शन नंबर सी यानी NH3, NH3 यानी अमोनिया। तो याद रखना है बच्चों, हाँ जी याद रखना है कि अमोनिया जो है फलीदार पादपों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण का प्रथम उत्पाद माना जाता है। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ बच्चों कि जो अमोनिया है यानी NH3 है, है ना, ये फलीदार, फलीदार पादपों में, याद रखिएगा बच्चों, फलीदार पादपों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण का ये प्रथम उत्पाद माना गया है ना, नाइट्रोजन स्थिरीकरण, स्थिरीकरण का जो है ये प्रथम उत्पाद माना गया है। डायरेक्ट याद कर लेना है, ऐसे क्वेश्चनों को डायरेक्ट पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए मूव करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला प्रश्न आ चुका है, निम्नलिखित में कौन तंत्रिका संचारी के रूप में कार्य नहीं करता? तो देखिए बच्चों, सबसे पहले तो हम लोग जानेंगे कि तंत्रिका संचारी यानी तंत्रिका संचारक होते क्या हैं, ठीक है। तो ये वो पदार्थ होते हैं जो तंत्रिकी सूचना या संवेदी सूचनाओं का आदान या प्रदान का कार्य करते हैं, ठीक है। यानी पहले लिख लीजिए बच्चों, ये वह पदार्थ होते हैं, यानी तंत्रिका संचारी क्या है, तो ये वह पदार्थ होते हैं, है ना, ये वह पदार्थ होते हैं जो तंत्रिकी, देखिए आया हुआ क्वेश्चन है, ये वह पदार्थ होते हैं जो तंत्रिकी सूचना या संवेदी सूचना, तंत्रिकी सूचना या संवेदी सूचनाएं का आदान प्रदान का कार्य करते हैं, है ना, यानी मतलब सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं, वही होते हैं, है ना बच्चों। आपको इस तरह से याद रख लेना है, आदान प्रदान का कार्य करते हैं, ठीक है। देखिए फिर से मैं बता देता हूँ, यहाँ पे जो तंत्रिका संचारी है ये वैसे पदार्थ होते हैं जो तंत्रिकी सूचना या संवेदी सूचनाओं का आदान प्रदान का कार्य करते हैं। अब देखिए इसमें से बोला है कि तंत्रिका संचारी के रूप में वो कार्य नहीं करता, कौन? कार्टिसन। तो बच्चों कार्टिसन जो है ना, जी हाँ, यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये क्या है, कार्टिसन क्या है बच्चों, ये हार्मोन होता है, ये हार्मोन तंत्रिका संचारी का कार्य नहीं करता। बच्चों हार्मोन जो है ना ये तंत्रिका संचारी के काम करता ही नहीं है। तो ये क्या है हमारा कार्टिसन जो है राइट आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये बच्चों हार्मोन है और हार्मोन कभी भी तंत्रिका संचारी का कार्य नहीं करते, ठीक। और बाकी के ये जो ऑप्शंस देख रहे हो नॉर एपिनेफ्रिन या फिर एपिनेफ्रिन या एसिटाइल कोलिन, ये सभी जो हैं बच्चों ये तीनों तंत्रिका संचारी के रूप में कार्य करते हैं। ये सभी जो हैं तंत्रिका संचारी के रूप में कार्य करेंगे। लेकिन यहाँ पे जो कार्टिसन है ये बच्चों ये हार्मोन होता है और हार्मोन कभी भी तंत्रिका संचारी के रूप में कार्य नहीं करते, ठीक है बच्चों। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला प्रश्न आ चुका है आपकी स्क्रीन पे। अंकुरणशील बीजों में वसा अम्लों की निम्नीकरण केवल इसके भीतर होता है। बच्चों अंकुरणशील जो बीज होते हैं उसमें वसा अम्लों का निम्नीकरण, यानी कहने का मतलब क्या, वसा अम्लों का उपापचय जो है ये किसके भीतर होता है? पेरोक्सिसोमों के या ग्लाइऑक्सीसोमों के या प्रोप्लास्टिडों के या माइटोकॉन्ड्रिया के? जल्दी से बताइएगा बच्चों। यहाँ पे देखिए वसा अम्लों का निम्नीकरण कहने का मतलब क्या, वसा अम्लों का उपापचय, बताइएगा जल्दी से। जी हाँ सभी बच्चे बताएंगे। तो जी हाँ बच्चों, यदि आपने आंसर दिया है ऑप्शन नंबर बी यानी ग्लाइऑक्सीसोमो, देन आपका आंसर सही है। तो जी हाँ ग्लाइऑक्सीसोमो जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए बच्चों ये है क्या बेसिकली, ये ग्लाइऑक्सीजोमो, ये ग्लाइऑक्सीसोमो है क्या? तो ये एक सूक्ष्म काय होते हैं। क्या होते हैं ये? यह एक सूक्ष्म काय होते हैं और इनमें बच्चों एंजाइम पाए जाते हैं। इनमें जो है बच्चों क्या पाए जाते हैं? एंजाइम पाए जाते हैं। और ये एंजाइम काम आते हैं बच्चों वसीय अम्लों के बीटा ऑक्सीकरण में, यानी ये जो एंजाइम है ये एंजाइम कार्य करते हैं, क्या कार्य करते हैं बच्चों? तो वसीय अम्लों, वसीय अम्लों के बीटा ऑक्सीकरण में इन एंजाइम का काम होता है, यानी वसीय अम्लों के बीटा ऑक्सीकरण में, है ना, बीटा ऑक्सीकरण में जो है ये एंजाइम काम में ला, लाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखिए बच्चों मैंने आपको क्या बताया, ग्लाइऑक्सीसोमो ये क्या होता है, एक सूक्ष्म काय होते हैं। बेसिकली इनमें ये जो है एंजाइम पाए जाते हैं और एंजाइम का कार्य क्या होता है, तो वसीय अम्लों के बीटा ऑक्सीकरण में, है ना, ये कार्य करते हैं, ठीक है। देखिए क्वेश्चन ये भी बन जाता है कि ग्लाइऑक्सीसोम का मुख्य कार्य क्या होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि ग्लाइऑक्सीसोम इसका मुख्य कार्य क्या होता है, तो ये क्या करता है, वसीय अम्लों के बीटा ऑक्सीकरण में मतलब इसका काम होता है। कहने का मतलब क्या, वसीय अम्लों का उपापचय, ये भी बोल सकते हो कि वसा का उपापचय करता है या वसीय अम्लों के बीटा ऑक्सीकरण में उपापचय का कार्य करता है, ठीक है। मान के चलिए क्वेश्चन अगर ऐसे पूछ दिया जाए, पूछा भी हुआ है कि ग्लाइऑक्सीसोम, एक क्वेश्चन ये भी आया है कि ग्लाइऑक्सीसोम है ना, इसका मुख्य कार्य क्या है, एक क्वेश्चन ये भी बन जाता है। आया रखा है बच्चों, ग्लाइऑक्सीसोम का मुख्य कार्य क्या होता है, तो बस इतना याद रखना है, वसा का उपापचय, वसा का उपापचय या फिर वसा का निम्नीकरण, ये भी बोल सकते हो। तो क्वेश्चन को घुमा के पूछा जा सकता है कई तरीकों से, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
चलिए बच्चों अगला प्रश्न है, कौन एक बीमारी प्रोटीन के कमी के कारण होती है? बताइएगा कौन सी एक बीमारी है जो प्रोटीन के कमी के कारण होती है? क्वाशियोरकर है, रतौंधी है, एक्जिमा है, सिरोसिस है। जल्दी से बताइएगा कौन सी एक बीमारी है, है ना बच्चों, कौन सा एक डिजीज है जो प्रोटीन की डेफिशिएंसी से होता है? क्वाशियोरकर, रतौंधी, एक्जिमा या सिरोसिस। जी हाँ, यदि आप लोगों ने आंसर किया है ऑप्शन नंबर ए यानी क्वाशियोरकर, देन आपका आंसर सही है। तो बच्चों क्वाशियोरकर हो गया, मरास्मस हो गया, ये भी मरास्मस भी जो है ये भी प्रोटीन की कमी के कारण होने वाला रोग है। बात करेंगे रतौंधी, तो ये बच्चों विटामिन ए की डेफिशिएंसी से होता है, है ना। अगर आपसे पूछे कि बच्चों विटामिन ए की कमी से, जी हाँ विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है, विटामिन ए की कमी से अगर आपसे पूछा जाए तब क्या आंसर दीजिएगा? तो विटामिन ए की कमी से, है ना, विटामिन ए की कमी से जो है रतौंधी यानी जिसको नाइट ब्लाइंडनेस कहा जाता है। और इसके बाद बच्चों ये जो एक्जिमा है ये कैसा रोग है? तो बच्चों ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें त्वचा में जो है तेज खुजली होने लगती है और स्किन जो है एकदम रूखी टाइप की हो जाती है, ठीक है। यानी एक्जिमा एक ऐसी बीमारी है, यानी त्वचा से संबंधित बीमारी है, इसमें त्वचा में जो है बच्चों खुजली वगैरह होने लगती है, ठीक है। वैसे इतना जानना जरूरी नहीं है, ठीक है बच्चों। और फिर इसके बाद जो है सिरोसिस जो है ये कैसी बीमारी है बच्चों? तो ये ये बीमारी लंबे समय तक अगर किसी को लीवर में प्रॉब्लम है तो ये बीमारी जो है उत्पन्न हो जाती है, है ना। यानी कोई व्यक्ति अगर लंबे समय तक लीवर से पीड़ित है, लीवर ख़राब है उसका, ठीक है, तो लीवर ख़राब रहने से जो है उसके बाद ये बीमारी आ जाती है सिरोसिस की, ठीक है, सिरोसिस की, ठीक है बच्चों। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला प्रश्न है, मानव में पित्त का स्राव, पित्त का स्राव होता है कहाँ पर होता है? बताइएगा। पित्त का स्राव जो है कहाँ पर होता है बच्चों, कहाँ में होता है? अग्नाशय में होता है, छोटी आंत में होता है, ग्रास नली में होता है, यकृत में होता है? बताइएगा मानव में पित्त का स्राव जो है ये कहाँ पे होता है? तो जी हाँ बच्चों, यदि आपने आंसर दिया है, जवाब दिया है ऑप्शन नंबर डी यानी यकृत में, देन आपका आंसर सही है। तो यकृत में जो है पित्त का स्राव होता है यानी बाइल का सिक्रेशन होता है लीवर में, ठीक है। यानी क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है बच्चों आपकी परीक्षा में, क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि बच्चों शरीर का कौन सा अंग पित्त का निर्माण करता है। देखिए क्वेश्चन को थोड़ा घुमा कर भी पूछा जा सकता है ऐसे कि शरीर का कौन सा अंग है, बताइएगा तो शरीर का कौन सा अंग पित्त का यानी बाइल का निर्माण करता है, पित्त का निर्माण करता है, कौन सा अंग हो जाएगा बच्चों? तो ये हमारा यकृत ही होगा, ठीक है, यकृत। तो याद रखना है देखिए बच्चों, यकृत जो है, यकृत ये क्या करता है, पित्त रस का स्राव करता है। यकृत जो है ये पित्त रस का स्राव करता है, जो कि एक पाचक रस कहते हैं इसको, ठीक है। तो याद रखना है शरीर का कौन सा अंग पित्त का निर्माण करता है, यकृत करता है, यानी बाइल का सिक्रेशन, पित्त का स्राव कहाँ होता है, यकृत में होता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
चलिए बच्चों अगला प्रश्न आ चुका है, लार में एंजाइम होता है, कौन सा एंजाइम होता है बच्चों? लिगेज, प्रोटीएज, एमाइलेज, लाइपे। यानी जो सलाइवा है उसमें कौन सा एंजाइम होता है बताइएगा, सलाइवा में कौन सा एंजाइम होता है बच्चों? तो जी हाँ, जी हाँ, यदि आपने आंसर दिया है ऑप्शन नंबर सी यानी एमाइलेज, देन आपका आंसर सही है। तो बच्चों लार में कौन सा एंजाइम होता है? तो ये हमारा कौन सा एंजाइम होता है बच्चों? एमाइलेज, ठीक है। और इससे हम लोग क्या कहते हैं, इससे बच्चों याद रखिएगा, इससे पत्यालीन भी कहा जाता है, ठीक है, इसको पत्यालीन भी कहा जाता है। और ये बेसिकली एंजाइम काम क्या करता है, ये जो एंजाइम होता है एमाइलेज, ये क्या करता है, ये बच्चों स्टार्च को शर्करा में तोड़ता है। ये स्टार्च को बच्चों ब्रेक डाउन कर देता है, यानी तोड़ देता है, किसमें? शर्करा में। ये स्टार्च को तोड़ देता है, है ना, स्टार्च को शर्करा में तोड़ता है। ये क्या करता है, स्टार्च को तोड़ देता है शर्करा में, ठीक है। और इसी प्रकार जो है भोजन का पाचन मुंह में शुरू होने लगता है, है ना। इसी प्रकार जो है भोजन का जो पाचन है बच्चों, फूड का जो डाइजेशन है वो माउथ से ही शुरू होने लगता है, ठीक है। तो ये भी याद रखना है, ठीक है बच्चों। चलिए बहुत अच्छी बात है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला प्रश्न आ जाता है, प्रोटीनों के पाचन में जो सहायक एंजाइम है वो कौन से हैं? प्रोटीन के डाइजेशन में जो हेल्पफुल एंजाइम होते हैं वो कौन से होते हैं? यूरिएज जो है, या सल्फेटेज है, ट्रिप्सिन है, या प्रोटीएज है। बहुत ही सिंपल प्रश्न है बच्चों, प्रोटीन के पाचन में जो सहायक एंजाइम है वो कौन सा होता है, जल्दी से बताइएगा। सभी बच्चे बताएंगे बिल्कुल fast. It is an enzyme helpful in the digestion of proteins. बताइएगा कौन सा है, यूरिएज, सल्फेटेज, ट्रिप्सिन या प्रोटीएज। जी हाँ बच्चों, यदि आपने आंसर दिया है ऑप्शन नंबर सी यानी ट्रिप्सिन, देन आपका आंसर सही है। तो बच्चों ट्रिप्सिन एक एंजाइम है और ये काम क्या करता है, तो ये प्रोटीन के पाचन में सहायक, बहुत ही ज़्यादा सहायकफुल होता है, यानी ये प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है और ये प्रोटीन को छोटे-छोटे टुकड़ों में विभाजित कर देता है और ये पाचन तंत्र के लिए भी बच्चों काम करता है। आपको याद रखना है, अगर आप चाहो तो लिख सकते हो कि ट्रिप्सिन एक ऐसा एंजाइम है जो प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है और ये प्रोटीन को छोटे-छोटे टुकड़ों में, है ना, छोटे-छोटे कणों में विभाजित कर देता है और ये पाचन तंत्र के लिए भी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है, ठीक है। चलिए तो ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला प्रश्न आ चुका है, यूरिया का उत्पाद इसके द्वारा होता है, किसके द्वारा? ऑर्निथिन चक्र के द्वारा या कोरी का चक्र के द्वारा, ओरिजिनिन चक्र के द्वारा या ई एम पाइवे के द्वारा। जल्दी से बताइएगा, यूरिया का उत्पादन बताना है। जी हाँ, यूरिया का उत्पादन जो है किसके द्वारा होता है बच्चों? तो जी हाँ, जल्दी से बताना है। यूरिया इज प्रोड्यूस्ड बाय, ऑर्निथिन चक्र के द्वारा या कोरी का चक्र के द्वारा या ओरिजिनिन चक्र के द्वारा या ई एम पाइवे के द्वारा। तो जी हाँ प्यारे बच्चों, यदि आपने जवाब लगाया है ऑप्शन नंबर ए यानी ऑर्निथिन चक्र के द्वारा, देन आपका आंसर सही है। तो याद रखना है यूरिया का उत्पादन लीवर में यानी यकृत में ऑर्निथिन चक्र के द्वारा होता है। यानी इसको लिख लीजिए बच्चों, लिख लेना है कि यूरिया का उत्पादन है ना, यूरिया का जो उत्पादन है बच्चों ये यकृत में, यूरिया का उत्पादन यकृत में यानी लीवर में, लीवर में, लीवर में जो है ऑर्निथिन, ऑर्निथिन चक्र द्वारा होता है, है ना, ऑर्निथिन साइकिल के द्वारा होता है, ठीक है। बहुत ही लंबा चौड़ा प्रोसेस है, ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे बच्चों क्योंकि ये क्वेश्चन आ चुका है और काफ़ी बार रिपीट भी होते हैं बायोलॉजी में क्वेश्चन, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि यूरिया का उत्पादन जो है किसके द्वारा होता है, तो ये यकृत में ऑर्निथिन चक्र के द्वारा होता है, ठीक है। चलिए बहुत ही सही जवाब है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला प्रश्न आ चुका है, भोजन से प्राप्त ऊर्जा को कैसे मापा जाता है। देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है, भोजन से जो भी ऊर्जा प्राप्त होगी बच्चों उसको किस चीज़ में मेजर किया जाता है, कैलोरी में, कैल्विन में, फेट में या एम्पियर्स में। जल्दी से बताइएगा भोजन से प्राप्त ऊर्जा को कैसे मापा जाता है। तो जी हाँ बच्चों, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर ए यानी कैलोरी, देन आपका आंसर सही है, है ना। तो बच्चों कैलोरी में मापते हैं, भोजन से जो भी एनर्जी गेन होता है उसको कैलोरी में मेजर किया जाता है। और बात करेंगे वन कैलोरी कितने जूल के बराबर होता है बच्चों, वन कैलोरी कितने जूल के बराबर होता है, तो ये 4.18 जूल के बराबर होता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों अगला प्रश्न आ चुका है, मानव शरीर का एकमात्र अंग जो पुनः विकसित या पुनः सर्जित हो जाता है। बताइएगा मानव शरीर का एकमात्र अंग बताना है, एक ऐसा ऑर्गन बताना है जो दोबारा, है ना बच्चों, दोबारा जो है विकसित हो सकता है और साथ ही साथ दोबारा सृजित भी हो सकता है। बताइए, तिल्ली है, दिमाग है, जिगर है, अग्नाशय है। जी हाँ, जल्दी से जवाब देना है। जिगर यानी कहने का मतलब लीवर, यकृत, यकृत भी कहा जाता है इसको, है ना, जिगर यानी लीवर। जल्दी से बताइएगा कौन सा एकमात्र अंग है जो पुनः विकसित या पुनः सर्जित हो जाता है, यानी रीजनरेट भी हो सकता है, है ना, दोबारा। जल्दी से बताइएगा। तो जी हाँ बच्चों, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर सी यानी जिगर, जिसको लीवर कहते हैं, देन आपका आंसर सही है। तो याद रखना है बच्चों, लीवर यानी यकृत एक ऐसा अंग है जो पुनः विकसित और पुनः सर्जित भी हो सकता है, ठीक है। इसको डायरेक्ट याद कर लेना है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और आज की क्लास का ये लास्ट क्वेश्चन रहेगा बच्चों।
चलिए बच्चों, अगला क्वेश्चन आ चुका है, बाग की मटर का कौन सा गुण जो मेंडल ने अध्ययन किया और वह प्रभावी था? बताइएगा बच्चों, बाग की मटर का कौन सा ऐसा करैक्टर था जो मंडल ने, है ना, मेंडल ने स्टडी किया और वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिवनेस था? बताइएगा, बीज का हरा रंग, फली का हरा रंग, झुर्रीदार बीज का आकार या अंतस्थ पुष्प स्थिति। जल्दी से बताइएगा, सभी बच्चे बताएंगे यहाँ पे। तो जी हाँ बच्चों, जल्दी से बताइए, बाग की मटर का कौन सा गुण जो मेंडल ने अध्ययन किया काफ़ी ज़्यादा प्रभावित था वो? तो जी हाँ बच्चों, यदि आपने जवाब दिया है ऑप्शन नंबर बी यानी फली का हरा रंग, तो जी हाँ बच्चों, फली का हरा रंग यानी ग्रीन पोड कलर, ये प्रभावी लक्षण था, है ना, यानी डोमिनेंट करैक्टर था। इसको लिख लीजिएगा बच्चों, आपको लिख लेना है कि जो फली का हरा रंग है, है ना, फली का हरा रंग इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको? इसको इंग्लिश में बोलते हैं ग्रीन पोड कलर, है ना, green pod colour, green pod colour. तो बच्चों फली का जो हरा रंग था यानी ग्रीन पोट कलर, ये प्रभावी लक्षण था। क्या था बच्चों? ये प्रभावी लक्षण था, प्रभावी लक्षण था जिसको मेंडल ने अध्ययन किया हुआ था। ठीक है, चलिए तो चलिए दोस्तों, आज की इस क्लास में इतना ही। देखिए ऐसे ही क्वेश्चन आपके बायोलॉजी में पूछे जाते हैं, तो यदि बच्चों आज की क्लास अच्छी लगी हो ये बायोलॉजी वाली, तो आप लोग इस क्लास का फीडबैक अवश्य दीजिएगा और ऐसे इंटरेस्टिंग क्लासेस के लिए आप लोग हमारे चैनल से भी अवश्य जुड़ जाइएगा। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बच्चों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी हिट कर लीजिएगा ताकि जो भी मैं इंपॉर्टेंट क्लास लूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँच सके। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं अगली क्लास में नई जोश नई उम्मीद के साथ। तब तक के लिए bye bye, tata, good night, take care.